निए मैं और देनेन मॉम में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आए हो बिल्कुल अच्छे आज हम आपके लेकर आए हैं सबीक बनाने में बहुत ही आसान है और गर्रीख चीजब्रेट तो सभीकी बहुत होती है तो जाए फटा फट से गर्लीख चीजब्रेट बनाना स्टार्ट करते हैं गार्लिक चीजब्रेट बनाने के लिए हमने यह पे लिया है एक बाउल और बाउल में सबसे पहले हम डाल देंगे दो चम्मच मौज़रा चीज साथ ही हम डाल देंगे थोड़ी सी बारी कटिवी हरी मिर्च बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आपको पसंद है तो डालने बढ़ना इसकिप कर दें थोड़ा सा डाल देंगे हम बारी कटावा हरदनिया एक चोटा चम्मच चिलिफलेक्स एक चोटा चम्मच औरिगैनो दो चम्मच डाल देंगे हम गार्लिक बटर सभी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सबी चीजों को हमने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है आईए चीज ब्रेट बनाना है स्टार्ट करते हैं चीज ब्रेट बनाने के लिए हमने लिए एक नॉर्मल साइज की ब्रेट स्लाइज सबसे पहले हम इस तरह से कट लगा लेंगे बिल्कुल कॉर्णर पर से हमें कट लगाना है अब हमने बटर मियॉनी तयार करके रखी है उसको ब्रेट के उपर बहुत अच्छी तरह से नाइफ की साइटा ऐसे लगा देंगे देखिए बहुत अच्छी तरह से हमने सभी चीज़ों को ब्रेट पर लगा लिया है आईए फोल्ड करना स्टार्ट करते हैं बहुत आइस्ता से हमें ब्रेट को फोल्ड करना है देखिए कितनी बढ़िया हमारी फ्लार स्टाइल में ब्रेट तयार होगी कितनी सुन्दर लग रही है अभी तो इसको बेक करना बाकी है उससे पहले ही देखिए, कितनी बढ़या हो and कितनी सुन्दर लग रही ही है अब हम लगा देंगे ऊपर से थोड़ी सी चीज अगर आप चाहते हैं, तो यहाँ पर आप सिमला मिर्च भी लगा सकते हैं हरा धनिया पती भी लगा सकते हैं हम यहाँ पे लगा रहे हैं sweet corn देखिए इसी तरह से हम सारे pieces को तयार कर लेंगे आपको पास से दिखाते हैं कितना सुन्दर लग रहा है वापस से हमने एक bread slice ली है इस पे तयार कियोए mixture को लगा देंगे देखिए कितनी बढ़िया लग रही है आइए अब हम side से cut कर लेते हैं आपको दौनों में से जो तरीका आसान लगे आप उस तरीके से bread को बना के तयार कर सकते हैं आइए fold करना start करते हैं देखिए कितना आसान तरीका है fold करने का यह देखिए कितना बढ़िया से flour बनके तयार हुआ है अब हम center में थोड़ी सी cheese लगा देंगे यह देखिए हमने garnish भी कर दिया है इसी तरह से हम सारे pieces बना के तयार कर लेंगे देखिए हमने फटाफट से कितने सारे pieces बना के तयार कर लिया है हमने center में cheese डाली थी तो cheese के उपर हम हलका चिलिफ्लेक्स टाल देंगे और आईए अब हम फटाफट से bake कर लेते हैं cheese bread को bake करने के लिए आज हम microwave या oven use में नहीं लेंगे हम pan में बनाएंगे हमने आप एक pan लिया है pan को गरम होने के लिए रख दिया है थोड़ा सा butter डाल देंगे और तयार कियेवे pieces को हम pan में रख देंगे gas के flame को low कर देंगे gas के flame को high और medium नहीं करना है तयार किये वे सबी pieces हमने pan में लगा दिये हैं अब हम lid लगा देंगे और 5-7 knit के लिए इसी तरह से low flame पर bake कर लेंगे देखे फ्रेंट 7 knit complete हो गए हैं और कितने बढ़िया से हमारी cheese bread बनके तयार हुई है लिड ढटा के चेक करते हैं देखे लुकिंग में कितनी बढ़िया हैं कितनी सुन्दर लग रही हैं और cheese भी बहुत अच्छे से melt हो गई है और crispy भी हो गई हैं आपको पास से दिखाते हैं देखे पीछे से भी कितने अच्छे से bake हुई है इसी तरह से हम सारे pieces तयार कर लेंगे और गर्मा गरम cheese bread को सर्फ कर देंगे देखे फ्रेंट्स garlic cheese bread बिल्कुल रेड़ी है हमने सर्फ भी कर दी है तो फ्रेंट्स गर्मा गरम garlic cheese bread बनाए टेस्ट करें और अपने comments हमसे share करें thank you, thank you so much, have a nice day